नमस्कार आप देख रहे हैं दा लोकल जर्णलिस्ट इस वक्त की सबसे एहम खबर मैं आपको दे दूँ कि कोलकता के मटिया ब्रूज में 8 साल की बच्ची के साथ 32 वर्षिय युवक ने जबरंदुसकर्म किया सुत्रों की माने तो ये घटना ब्रिहस्पतिवार को सामसारे 5 बजे हुआ मटिया ब्रूज थाना अंतरगत इस्थीत एम 67 दिनू मिस्तिरी लेन के करीब 4 मंजिला इमारत में 32 वर्षिय युवक बिजय सौ के द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया जहां बच्ची के साथ जबरंदुसकर्म कर उसे किसी को ना बताने को कहा और परिवार को जान से मारने की धमकी भी दे डाली बच्ची जब घर पहुँची तो उसकी हालत देख मा को सक हुआ और पूछने पर बच्ची ने सारी बातें बताई उसके बाद बच्ची की मा ने मटिया ब्रूज थाने में रिपोर्ट लिखवाई और घटना के महज तीन घंटे के अंदर पुलिस की मुस्तैदी के कारण आरोपी बिजय साओ को गिरफतार कर लिया गया और पोक्सो एक्ट के तहत मामला दर्जकर पुलिस पूझताच कर रही है आपको बताते चलूं कि आरोपी बिजय साओ डी सिक्स्ती वन दीनू मिस्तिरी लेन मटिया ब्रूज का रहने वाला है